नमस्कार, मैं Parveen Ahlawat हूं, आप sabki khabar tv देख रहे हैं। राजनीति एक शतरंज की तरह है, इसमें कब क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जो हरियाणा लोकसभा चुनावों को लेकर है। चौधरी बीरेंद्र सिंह के बेटे हैं हिसार से सांसद बृजेश सिंह, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। आपको बता दें कि कुछ देर पहले अपने एक्स अकाउंट पर ब्रजेश सिंह अपना इस्तीफा लिखते हुए लिखते हैं, I have resigned from the primary membership of BJP due to complaining political reason. उन्होंने कहा राजनीतिक कारणों से मैं भाजपा पार्टी से है वो इस्तीफा देता हूं, लेकिन इसके कुछ ही देर बाद खबर आती है कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी के नेतृत्व में चौधरी बीरेंद्र सिंह और उनके बेटे हैं वो कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करने के लिए चले गए। और अब जो खबर सामने आ रही है कि ब्रजेश सिंह ने भाजपा से इस्तीफा देकर कांग्रेस को भी ज्वाइन कर लिया है। ये तो इतनी सी बात है। इसे भाजपा के लिए करारा झटका माना जा रहा है, ना केवल भाजपा के लिए बल्कि ये झटका क्या हुड्डा गुट के लिए भी हो सकता है। इसी खास मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे वरिष्ठ पत्रकार हैं संजय भाटिया जी, वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। क्या प्रभाव पड़ेगा इन तमाम इस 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 तमाम बड़े घटनाक्रम का, वो हम संजय भाटिया जी से जानेंगे। और कुमारी शैलजा भी कुमारी शैलजा भी आपसे कुछ देर पहले अपने एक्स अकाउंट पर लिखती हैं भाटिया जी कि वरिष्ठ नेता चौधरी बीरेंद्र सिंह जी के बेटे भाजपा से हिसार के सांसद श्री ब्रजेश सिंह भाजपा को छोड़कर हम सबकी प्रेरणा स्रोत आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी, हमारे शीर्ष नेतृत्व कांग्रेस के अध्यक्ष श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी एवं श्री राहुल गांधी जी के विचारों में आस्था जताते हुए आज कांग्रेस पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। आज का दिन मेरे लिए हर्ष से भरा हुआ है, ये कुमारी शैलजा लिखती हैं, क्योंकि चौधरी बीरेंद्र सिंह जी के परिवार से हमारा रिश्ता पीढ़ियों का है। वो आज फिर से कांग्रेस में वापसी कर रहे हैं और इसी बात का मैं हार्दिक स्वागत करती हूं एवं आशा करती हूं जल्दी ही चौधरी बीरेंद्र सिंह भी कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करेंगे एवं न्याय की लड़ाई में हमारा साथ निभाएंगे। भाटिया जी इस मुद्दे पर भी आएंगे। सबसे पहला मेरा सवाल ये है, ये भाजपा के लिए कितना करारा झटका मानते हैं? क्योंकि देखिए सर छोटूराम की विचारधारा है, वो विरासत है, वो मानी जाती है चौधरी बीरेंद्र सिंह की। बड़े किसान किसानों का प्रभाव भी माना जाता है, उनके बेटे हिसार से सांसद थे, कितना करारा झटका मानते हैं भाजपा के लिए?
प्रवीण जी देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि बीजेपी और चौधरी बीरेंद्र सिंह के बीच में जो एक संबंध था वो खटास भरा होता जा रहा है। बीरेंद्र सिंह जी की एक ही डिमांड थी कि दुष्यंत चौटाला के साथ जैसे जेजेपी के साथ समझौता ना रखा जाए, लेकिन बीजेपी जो थी वो चौधरी साहब को बिल्कुल भाव नहीं दे रही थी। वहीं जैसे अब सूचनाएं आ रही थी लोकसभा चुनाव को देखते हुए कि कुछ प्रत्याशी बदले जाएंगे, तो उनमें हिसार से ब्रजेश सिंह जी का भी नाम था।
हाँ। हाँ।
तो अब इस बात, दोनों बातों को जोड़ा जा सकता है कि एक तो चौधरी बीरेंद्र सिंह नंबर पहला पॉइंट तो ये है कि कांग्रेस के विचारधारा के लोग जो हैं वो बीजेपी में आ तो जाते हैं, लेकिन जो बीजेपी की विचारधारा है उसमें वो सेट नहीं हो पाते हैं। तो चौधरी बीरेंद्र सिंह जी आ तो गए थे, मंत्री भी बने थे, लेकिन वो जो कहीं ना कहीं अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे थे कि जो स्वतंत्रता उन्हें कांग्रेस में थी वो उन्हें बीजेपी के अंदर दिखाई नहीं दे रही थी। अब जो हिसार के अंदर, अच्छा बीजेपी ने क्या कह दिया, या तो आप इस्तीफा दो तब आपके लड़के को टिकट दी जाएगी। चौधरी साहब ने वो बात मानी और डीसी साहब थे ये चंडीगढ़ के ब्रजेश जी, और उनको लोकसभा का चुनाव जितवाया गया और जीते भी सही वो जो लोकसभा का चुनाव। लेकिन जिस प्रकार का सम्मान चौधरी साहब चाह रहे थे बीजेपी में मिलना चाहिए, वो सम्मान बीजेपी उन्हें नहीं दे रही थी। तो ये तो आभास तो था कि चौधरी, और बीच बीच में खबरें भी आ रही थी, कभी वो हुड्डा साहब से मिल रहे हैं, कांग्रेस के बड़े नेताओं से मिल रहे हैं, तो आभास तो था। लेकिन अब ये एन चुनाव के वक्त पर बीजेपी को छोड़ना ये कांग्रेस के लिए तो बड़ा लाभदायक है। और क्योंकि चौधरी वीरेंद्र सिंह का बड़ा किसानों के अंदर प्रभाव रहा है, अपने जींद के अंदर, हिसार के अंदर, इस साइड के अंदर उनका बड़ा प्रभाव है, उनके एक, उनका एक गढ़ है, तो बड़ा लाभ होगा कांग्रेस को और बीजेपी को नुकसान उठाना पड़ेगा इसमें।
क्या सीधा सीधा ये भी मान के चला जा सकता है कि दुष्यंत चौटाला से जेजेपी से अलायंस करने के लिए है वो बीरेंद्र सिंह की बलि है, वो भाजपा मतलब जाने दिया गया उनको?
वो तो अब साफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि चौधरी बीरेंद्र सिंह जी की भी यही तो मांग थी कि आप बीजेपी के साथ समझौता छोड़ के और पूर्ण रूप से अकेले लड़ें बीजेपी, लेकिन बीजेपी ने उनकी उस मांग को ठुकरा दिया है, ये साफ दिखाई दे रहा है।
जी। हाँ। हाँ।
और इसी वो कदवार नेता हैं, कोई ये नहीं हरियाणा के एक छोटे नेता हैं, तो वो एक मान और सम्मान अपमान ये चीज़ें जो आपस में टकराई हैं, तो उन्होंने बड़ा सोच विचार कर यही फैसला किया है।
हाँ। जी।
और कांग्रेस में अंदर जो पुराना घर ही है उनका, तो वो उसमें शामिल हुए हैं। तो इसमें
भाटिया जी, एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 400 पार का नारा दे रहे हैं कि 400 पार है भाजपा जाएगी, लेकिन आप पूरे देश भर में ही देखिए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से सीट हासिल करने के लिए जयंत चौधरी हैं उनको शामिल कर लिया, चंद्रबाबू नायडू है उनसे गठबंधन कर लिया, और नवीन पटनायक से बीजू जनता दल के है उड़ीसा में, उनसे भी बातचीत चल रही थी, हालांकि वो सिरे नहीं चढ़ पाई। तो क्या इससे ये मान के चला जाए कि एनडीए जिस तरीके से पिछली टर्म में अपने अलायंस को बिल्कुल तवज्जो नहीं दी जा रही थी, अब की बार चाहे दो सीट का भी जो प्रभाव रखते हों उनको एनडीए के साथ दोबारा तवज्जो है दी जा रही है, तो क्या आपको लगता है कि दबाव में है आपकी बार केंद्रीय नेतृत्व भी भाजपा का लोकसभा चुनाव को लेकर?
प्रवीण जी, आपको याद होगा पिछले हरियाणा के चुनाव में, विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने बड़े शोर जोर ढंग से उठाया था इस मुद्दे को, पिछहत्तर पार, और हालात क्या आए थे, चालीस सीटें आई थी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हाँ।
अब यही का यही मुझे ऐसा देश के अंदर दिखाई दे रहा है कि भाजपा जो है एक बार प्रचार करना चाहती है कि हम चार सौ जीत चुके हैं, लेकिन मतदाता अब प्रवीण जी बड़ा जागरूक हो चुका है।
हाँ।
हर राज्य की हर अपनी अलग परिस्थिति है। ठीक है, बीजेपी का यूपी के अंदर प्रभाव है, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, इन राज्यों में तो मानते हैं हिंदी भाषी में, लेकिन आप ये देखिए दक्षिण भारत में दक्षिण भारत में, पश्चिम बंगाल में ये नहीं है कि ममता बनर्जी बिल्कुल डाउन हो चुकी हैं।
हम्म। हिंदी भाषा, हिंदी भाषी बेल्ट बोले। हाँ। हाँ।
पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी बड़ी सशक्त पार्टी बन के उभरी है।
जी।
तो बीजेपी का एक ऐसा एजेंडा चलता है कि वो लोगों के ऊपर एक प्रभाव डालने का प्रयास करते हैं कि हम तो जीते पड़े हैं।
हम्म। हम्म।
तो लोग कई बार ऐसा सोचते हैं कि यार जब जीत ही रहे हैं तो हम हार में वोट क्यों डालें।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब मुझे लगता है कहीं ना कहीं बीजेपी अब दिखाई दे रहा है, दबाव में है।
हम्म। हम्म।
जो वो कह रहे हैं वाक्य में हकीकत वो उसमें कहीं मुझे 400 पार में दिखाई नहीं दे रही है।
हम्म। अच्छा भाटिया जी, आप जैसे कि अभी बता रहे थे कि छह ऐसे सांसद हैं जिनकी टिकट है वो कट सकती थी, क्या चौधरी बीरेंद्र सिंह जी इस बात को भाप चुके थे? क्योंकि अगर मान लीजिए टिकट कटती तो शायद वो सम्मान नहीं रहता है, तो क्या चौधरी बीरेंद्र सिंह इस चीज को भापते हुए सम्मानजनक इस्तीफा कहेंगे आप इसे?
प्रवीण जी बड़े अनुभवी नेता हैं, पचास से भी ज़्यादा वर्षों का उनका राजनीति का अनुभव है, उन्होंने बड़ी गंभीरता से राजनीति को लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्हें तो आभास ये तो हो रहा था कि अब के बाद मेरे बेटे की टिकट नहीं है, तो उन्होंने एक सम्मान स्वरूप पहले ही, अगर भाजपा उन्हें बाहर निकालती या टिकट ना देती वो भी तो एक अपमान था, उससे बचने के लिए उन्होंने एक सरल रास्ता अपनाया।
हाँ। जी। हम्म।
अब कांग्रेस के अंदर शामिल हुए हैं, जैसे उनके बेटे शामिल हुए हैं, तो वो एक सम्मान बचा रह गया।
हम्म। हम्म। जी।
मतलब कि कहना
अच्छा ये देखिए आज मल्लिकार्जुन खड़गे से मिलके हैं वो ब्रजेश सिंह हैं, वो शामिल हो चुके हैं, सदस्यता उन्होंने ले ली है। तो एकदम से तो ये नहीं हुआ होगा, कई दिन की बातचीत शायद कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से है, क्या आपको लगता है कि वो चल रही होगी? एकदम से तो नहीं हुआ होगा ये सारा कि कांग्रेस में जाना है, दिल्ली जाना है, शामिल होना है।
प्रवीण प्रवीण जी पिछले सात आठ माह से हुड्डा साहब से भी कई बार मिल चुके हैं, वीरेंद्र सिंह हम देखते हैं सोशल मीडिया पे भी आता है, तो जब भी उनसे उस टाइम भी पूछा गया था तो वो कहते थे पारिवारिक समारोह है या कोई सामाजिक कार्यक्रम है तो हम मिल लेते हैं।
जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन राजनीतिक दृष्टि से देखा जाए, एक पत्रकार की दृष्टि से देखा जाए, आभास तो हमें होने लग गया था कि कहीं ना कहीं बीच में इनका संबंध जो खराब थे वो मधुर होते जा रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये योजना तो लग रहा है मुझे छः महीने पहले से रची गई थी, क्योंकि उन्हें चौधरी वीरेंद्र सिंह कोई छोटे नेता नहीं है, उन्होंने बड़ा राजनीतिक अनुभव है, तो उन्हें आभास हो गया था।
हम्म। जी। हम्म।
अच्छा, बीजेपी में रहने के बाद उनको बीजेपी की जो एक कार्यशैली है उसका भी पूरा अनुभव हो गया कि बीजेपी की किस प्रकार की कार्यशैली है, क्योंकि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो किसी दबाव में नहीं आती है।
जी। हाँ। हम्म।
तो उनको ये तो आभास हो गया था कि एक तो उनकी बात ये नहीं मानी गई कि जेजेपी के साथ समझौता रद्द किया जाए, ये नहीं मानी गई, एक वो खटास बैठ गई थी उनके मन में, क्योंकि वो अपने एरिया के बड़े लीडर हैं, तो उनको ये था कि जब मेरी ये बात नहीं मानी जा रही तो मेरी फिर वैल्यू खत्म हो रही है मेरे जो वोटर हैं उसके अंदर।
जी जी। हम्म। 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 हम्म।
दूसरा उनको अब ये बात हो गया था, जैसे बा, बार बार ये खबरें आ रही हैं कि कुछ सांसदों की टिकट कट सकती है, तो वो मान बैठे थे कि हिसार से भी उनकी टिकट कटेगी, तो उन्होंने सम्मान के लिए, अपने सम्मान के लिए कांग्रेस को ज्वाइन किया है।
जी। और जैसे कि छह सांसद ऐसे जिनकी टिकट कट सकती है, तो क्या और भी भागदौड़ मचेगी भाजपा में?
अब बात मैं डॉक्टर अरविंद शर्मा की करूं रोहतक से, तो डॉक्टर अरविंद शर्मा किसी भी विचारधारा से बंधे हुए नहीं हैं, ठीक है जी।
जी जी। हम्म हम्म।
वो कांग्रेस में भी रहे, वो बसपा के अंदर भी रहे, अब वो बीजेपी में भी रहे।
हम्म।
डॉक्टर साहब को पता है अगर बीजेपी टिकट नहीं देती है तो मेरा तो यहाँ तक मानना है वो निर्दलीय भी चुनाव कहीं ना कहीं से लड़ सकते हैं, क्योंकि वो किसी विचारधारा से बंधे नहीं है, उनका ना संघ से कोई संबंध है, ना उनका कोई बीजेपी के साथ पुराना संबंध रहा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे डॉक्टर साहब हैं, अब मान लो बीजेपी इनकी टिकट काट देती है तो क्या आप मानते हैं कि वो घर बैठ जाएंगे या एक अनुशासित सिपाही की तरह मान लेंगे कि भाई मुझे पार्टी और कोई दायित्व देगी निभाऊंगा?
हम्म। हम्म। जी।
मुझे नहीं लगता, क्योंकि उनको एक चुनाव लड़ने का जज्बा है, एक शौक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूर्ण रूप से मैं उन्हें कहता हूँ कि एक राजनीतिक व्यक्ति हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार के और भी कई ऐसे सांसद हो सकते हैं जो अभी खुलकर नहीं आए हैं सामने।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अब जेजेपी के साथ लगभग पक्का पक्का हो चला है, चल चला है कि गठबंधन होगा, हिसार सीट है उनको देंगे। तो क्या बीजेपी चौधरी बीरेंद्र सिंह जैसे नेता को खोकर दुष्यंत को के साथ समझौता एक सीट के लिए, तो क्या भाजपा ये इस गठबंधन को विधानसभा की तरफ देख रही है जेजेपी के साथ विधानसभा में?
देखिए, अगर अभी तक तो कोई अभी लगा नहीं है, सूचना नहीं आई है कि अभी इनका गठबंधन होगा लोकसभा में, लेकिन अगर लोकसभा में होता है तो ये सच्चाई है कि फिर विधानसभा में भी हाँ उठाना चाहेंगे और गठबंधन रहेगा।
हाँ, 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 विधानसभा में फायदा ज्यादा उठाना चाहती है। हाँ हाँ। अच्छा भाटिया जी, कुमारी शैलजा जी भी अपने एक्स अकाउंट पर जिस तरीके से उन्होंने लिखा है कि मुझे बेहद खुशी हो रही है कि चौधरी बीरेंद्र सिंह है, उनके बेटे हैं वो आ गए हैं, चौधरी बीरेंद्र सिंह भी आ जाएंगे, तो क्या हुड्डा गुट के लिए भी कहीं ना कहीं दिक्कतें होंगी? क्योंकि आपको पता होगा कि जो एसकेएम है, रणदीप सिंह सुरजेवाला है, किरण चौधरी है, कुमारी शैलजा है, जिसमें कांग्रेस की गुटबाजी का जिक्र होता है कि एक अलायंस है जो भूपेंद्र हुड्डा के खिलाफ है, और कुमारी शैलजा जिस तरीके से लिख रही हैं तो ऐसा लग रहा है कि अगर चौधरी बीरेंद्र सिंह भी आ जाते हैं तो ये अलायंस क्या फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा के खिलाफ भी काम करेगा? ये झटका ना केवल भाजपा के लिए, क्या कांग्रेस में भी दिक्कत होगी फिर आगे?
प्रवीण जी, ये तो देखो शुरू से ही रहा है, चौधरी बीरेंद्र सिंह जी और भूपेंद्र सिंह हुड्डा बेशक रिश्तेदार हैं, लेकिन एक ही पार्टी में रहते हुए इनकी अलग अलग चला करती, जैसे वीरेंद्र सिंह जी अलग पटरी पे थे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा अलग पटरी पे थे, तो एक अच्छे मधुर संबंध तो इनके रहे नहीं, पारिवारिक संबंध हैं, मिलते हैं, ये सबको पता है।
हम्म। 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 जी। हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
लेकिन अब जिस प्रकार से शैलजा जी ने एकदम ट्वीट किया है या कहा है, तो इससे सीधा आभास हो रहा है कि उनका गुट जो है, एक गुट कहते हैं, वो मजबूत हुआ है, क्योंकि वीरेंद्र सिंह जी के आने के बाद गुट उनका मजबूत हुआ है और हुड्डा साहब को थोड़ा सा, लेकिन अब मुझे तो ये लग रहा है कि जैसे जैसे लोकसभा चुनाव आ रहे हैं, विधानसभा आ रहे हैं, तो कांग्रेस जो नेतृत्व है इनको सबको एक ही रखेगा।
हम्म हम्म। हाँ एस के एम। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अब देखिए आप पिछले कुछ दिनों से जिस प्रकार से रणदीप सुरजेवाला जी उभर के आए थे, किरण चौधरी उभर के आई थी, तो अब धीरे धीरे उनका माहौल जो है ना वो शांत हो रहा है।
हम्म। हाँ।
क्योंकि कांग्रेस अब ये चाह रही है कि किसी भी प्रकार से हरियाणा जैसा जो राज्य उनके कब्जे में था, दस साल से वो नहीं है, तो अब एक बार दोबारा से वो विजय प्राप्त करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ठीक है, शैलजा अच्छी तरह प्रसन्न हो भी सकती हैं, खुश भी हो सकती हैं, उनके गुट कहा गया, लेकिन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा पे इसका कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा मुझे नहीं लगता।
हम्म। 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 अच्छा भाटिया जी, देखिए कांग्रेस अक्सर मानी जाती है, बीजेपी में लोग शामिल होते हैं तो कितना भी बड़ा नेता हो, ज्योतिरादित्य सिंधिया भी शा, शामिल हुए थे तो उन्होंने कहा था बिना शर्त शामिल हो रहा हूं, और भाजपा ये बुलवाती भी है जो शामिल होते हैं कि बिना शर्त है शामिल हो रहे हैं। लेकिन कांग्रेस के बारे में फ्लेक्सिबिलिटी है वो कही जाती है, कांग्रेस हामी भी भर देती है जब शामिल होती है कि आपको टिकट है वो दे दी जाएगी। तो क्या कुछ समझौता हुआ होगा? क्योंकि ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि चले गए बिना शर्ती शामिल हो गए, कुछ ना कुछ तो समझौता हुआ होगा। क्या मानते हैं फिर हिसार से ब्रजेश सिंह को उतारेगी कांग्रेस?
अब ये बताऊं मैं आपको, जैसे जब किसी भी पार्टी का ग्राफ जब डाउन होता है ना, किसी भी पार्टी का, जब बीजेपी भी किसी टाइम डाउन थी तो उनके सिर्फ दो ही सांसद बनते थे, लेकिन आज वो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
यही कांग्रेस सभी सबसे बड़ी पार्टी होती थी, लेकिन आज कांग्रेस का ग्राफ गिरा हुआ है।
हम्म।
तो कांग्रेस तो समझौता करेगी ही, ये तो नेता को कहने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि इस समय जितने भी कांग्रेस के लीडर थे वो सारे अधिकांश तो बीजेपी में चले गए।
हम्म हम्म। जी। जी।
अब कांग्रेस के पास जो सशक्त अच्छे नेताओं का अभाव था, अब वीरेंद्र चौधरी बीरेंद्र सिंह जैसे अगर सशक्त नेता बीजेपी कांग्रेस में आ रहे हैं तो कांग्रेस भी उनकी बात मानेगी।
हाँ। हम्म। हम्म।
देखिए, कोई शर्त नहीं है, क्योंकि वो तो वर्तमान सांसद भी हैं, तो इसमें तो कोई मुझे ऐसे बड़ा आश्चर्य की बात नहीं है कि अगर कांग्रेस दोबारा से उन्हें कांग्रेस अपना प्रत्याशी बनाती है हिसाब से, तो इसमें कोई मुझे आश्चर्य वाली बात नहीं लगती है।
जी। हाँ। हाँ हाँ। दुष्यंत चौटाला का दबदबा बढ़ेगा इससे, इस फैसले के बाद?
नहीं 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 प्रवीण जी, मुझे नहीं लगता, चाहे वो बीजेपी गठबंधन के साथ रहें, लेकिन जो एक इमेज दुष्यंत चौटाला की खराब हुई है, उन्हीं के इलाके में खराब हुई है ना जितनी ज़्यादा, तो उससे मुझे नहीं लगता कोई।
एकदम दिखा उनका। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ठीक है, बीजेपी की अपनी सोच है, वो गठबंधन करना चाहते हैं तो वो उनकी पार्टी का एक, एक निर्णय है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बीजेपी को बहुत अधिक लाभ होगा।
हम्म। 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 अच्छा भाटिया जी, आप कितना इत्तेफाक रखते हैं कि लोकसभा को लेकर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, मनोहर लाल खट्टर खुद हैं, वो कोई कोर कसर है वो नहीं छोड़ना चाहते, क्योंकि अगर लोकसभा में अगर सीटें कांग्रेस अगर बढ़ा जाती है तो फिर विधानसभा में बिल्कुल कलेप्स कर देगी बीजेपी को, जेजेपी को। ए, क्या लग रहा है इस तरीके से भाजपा दब, भाजपा भी दबाव में कुछ होगी इस तरह के फैसलों के बाद, कहीं और लोग हैं वो ना चले जाएं, भाजपा दबाव में होगी हरियाणा भाजपा की बात करें तो?
देखिए, पहली बात तो ये है कि भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है वो छोटे राज्यों पर उनका ध्यान नहीं है, ये कड़वी सच्चाई है।
जी। जी। जी।
उनका टारगेट बड़े राज्य हैं।
हम्म।
तो हरियाणा जैसा राज्य, छोटा राज्य है जहाँ पर दस सीटें हैं, उनको ये भी पता है कि अगर हमारी पाँच भी आ गई तो ये हमारा बोनस है, क्योंकि उनका लक्ष्य बड़ा है और बड़े राज्यों पर उनका तो ध्यान केंद्रित है।
हाँ। जी। हाँ। हाँ।
रही बात दबाव की, तो देखिए, जब चौधरी बीरेंद्र सिंह जैसे बड़े नेता का पार्टी छोड़ते हैं तो स्वाभाविक है दबाव तो बनेगा।
हाँ। हाँ।
जो क्षेत्रीय नेता हैं, शीर्ष नेतृत्व को नहीं कर रहा मैं, जो हरियाणा लेवल के नेता हैं उनको तो पता है कि इनके जाने से हमारा जो नुकसान होगा उसकी भरपाई बड़ी मुश्किल है।
हाँ हाँ। जी देखिए, ब्रजेश सिंह ने तो लिख दिया, वो शामिल भी हो गए हैं, और चौधरी बीरेंद्र सिंह ने अभी नहीं छोड़ा है, तो क्या मान के चला जाए जब उनके बेटे चले गए तो लगभग लगभग उनका भी है वो हो चुका है, क्या मान के चला जाए, या वो विधानसभा चुनाव से पहले आएंगे फिर?
प्रवीण जी, वो तो देखिए, अभी चौधरी बीरेंद्र सिंह जी किसी भी पद पे नहीं थे बीजेपी में, ये सांसद हैं अभी वर्तमान में, तो पहले हक इनका ही बनता था कि मैं छोड़ रहा हूँ।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
तो ये तो परिवार, अब बेटे के लिए जब वो अपना पद छोड़ सकते हैं तो बेटे के लिए अब बीजेपी में थोड़ा ना रहेंगे, वो भी साथ साथ कांग्रेस में आएंगे, स्वाभाविक है कांग्रेस के अंदर शामिल होंगे।
हाँ। जी। जी जी, बात करने के लिए शुक्रिया सर।
ये संजय भाटिया जी थे और देखिए ये सबसे सबसे अहम मुद्दा ये है क्योंकि लोकसभा चुनाव से पहले इसे भाजपा के लिए करारा झटका माना जा रहा है, क्योंकि आप जानते होंगे जब चौधरी बीरेंद्र सिंह जी शामिल हुए तो, तो खुद नरे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी तारीफ की थी कि सर छोटू राम जी की विरासत है और किसानों में बड़ा प्रभाव है चौधरी बीरेंद्र सिंह का। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह कहा था कि चौधरी बीरेंद्र सिंह के शामिल होने से निजी तौर पर मुझे है वो बेहद खुशी है वो महसूस हो रही है, तो इसलिए बड़ा झटका है ये माना जा रहा है भाजपा के लिए। और ये भी कयास अब लगभग लगाए जा रहे हैं कि शायद दुष्यंत चौटाला से अलायंस है उसके लिए चौधरी बीरेंद्र सिंह है उनकी बलि है, बलि कह सकते हैं या उनको मतलब बिल्कुल छोड़ दिया है। जैसे कि संजय भाटिया जी अब कह रहे थे ये अचानक से नहीं हुआ है, लगातार बयान पे बयान चौधरी बीरेंद्र सिंह के पिछले कई महीने से आ रहे थे वो और इस बात से खासतौर से वो जोर दे रहे थे कि जेजेपी के साथ गठबंधन है वो नहीं करना है। अब जैसे उन्हें कुछ लगा होगा क्योंकि भाटिया जी बता रहे थे कि पचास सालों से राजनीति में है और अनुभवी राजनेता हैं, वो पहले भाप लेते हैं कि ऊँट है वो किस करवट बैठने वाला है। अगर ब्रजेश सिंह का टिकट काट दिया जाता तो उसकी बजाय है पहले ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया और मल्लिकार्जुन खड़गे जी के साथ मिलकर है वो प्राथमिक सदस्यता है उन्होंने ग्रहण भी कर ली है। भाटिया जी का मानना है, अब देखिए जब उनके बेटे चले गए हैं तो ये भी लगभग बिल्कुल बिल्कुल साफ हो चला है कि चौधरी बीरेंद्र सिंह है, अब तो हो चला है वो कि वो भी कांग्रेस की विचारधारा के साथ ही जाएंगे। लेकिन जो कुमारी शैलजा लिखती हैं कि मुझे खुशी, मुझे खुशी हो रही है कि हमारा पीडीओ से रिश्ता रहा है, चौधरी बीरेंद्र सिंह भी आ जाएं, साथ मिलकर लड़ाई लड़ेंगे, तो ऐसे में अटकलें या संभावना ये भी लगाई जा रही है कि एसकेएम गुट है और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। लेकिन जब एक राज की दहलीज पे होते हैं, जब राज आ रहा होता है किसी पार्टी का, तो थोड़ी बहुत ये गुटबाजी है ना, इनके सुर है वो अपने आप ही दबने हैं, वो लग जाते हैं। शुक्रिया।